आज के वीडियो में हम सिखेंगे गूगल क्रूम ब्राउजर में हिस्ट्री को कैसे ड्लीट करते हैं तो उसके लिए चलना पड़ेगा कम्प्यूटर की स्क्रीन पर सबसे पहले आपने क्रूम ब्राउजर को ओपन कर लेना है और उसके बाद यहां पर राइट एंड साइट पर थी डोट्स दियों है यहां पर क्लिक करना है और उसके बाद यहां पर हमें हिस्ट्री दिया हुआ है ठीक है इसके ठीक इदर आना है और इस पर क्लिक कर देना है जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ लिखा हुआ है clear browsing data इस पर जैसे क्लिक करोगे तो आपके पास यह वाला box open होगा यहाँ पर हमारे पास 3-4 option है आप अपने पिछले 24 गंटे की history delete करना चाते हैं यहाँ पिछले 7 दिन की यहाँ फिर 4 हफते की यहाँ जितनी है सारी तो मैं अभी यहाँ पर 24 select term अपने लिए क्योंकि मुझे परानी history अभी चाहिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनको browser history ही delete करना है उसके बाद है cookies and other site data कोई site important भी हो सकती है या नहीं भी हो सकती है तो आप इसको uncheck भी कर सकते हैं उसके बाद है catched images and files catcher files होती है जो unnecessary files पर दियाती है हमारे computer में तो वो भी हमें यहां से delete कर देनी है तो यह सब करने के बाद यहां पर clear data पर जैसे आप click करोगे तो आपकी जो history है वो delete हो जाएगी completely वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को subscribe कर देना और मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए bye bye झाल झाल